Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अंब्रेला स्कर्ट या लहंगा। अंब्रेला लहंगे की हम यहाँ पर ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ देख लेते हैं कि अंब्रेला लहंगा बनाने के लिए हमें किन किन मेज़रमेंट की ज़रूरत होगी। तो देखिए यहाँ हमें लहंगे की लंबाई, हमें लहंगे की लंबाई, जो भी हमारी लहंगे की लंबाई हो, आप कमर से नीचे फ्लोर तक जितनी आप लंबाई रखना चाहते हैं लहंगे की, उतनी लंबाई लिख लेंगे। इसके बाद हमारी कमर, कमर हमारी यहाँ थर्टी फोर इंच जितना आपका मेज़रमेंट हो कमर, उसके अंदर हम टू इंच मार्जिन का प्लस करेंगे। अगर आपको फिटेड चाहिए आपकी कमर से तो आप एक इंच ही सिलाई का मार्जिन रखिए। फिर इसके बाद आ जाता ही कमर पट्टी। अब कमर पट्टी हमारी है, चौड़ाई रखेंगे हम उसकी, जो नेफा बनाएंगे जिसमें हम नाड़ी लगाते हैं, उसकी चौड़ाई ढाई इंच रखेंगे और लंबाई हम कमर की, जितनी हमारी कमर की लंबाई है उतनी ही कमर पट्टी की हम लंबाई रखेंगे। तो यहाँ चौंतीस इंच प्लस टू इंच हमने मार्जिन कर लिया, जिस तरह हमने यहाँ मार्जिन लगाया था। अब देख देखिए यहाँ अंब्रेला लहंगा बनाने के लिए हमें कम से कम चार मीटर कपड़े की आवश्यकता होगी। तीन मीटर कपड़े में भी काफ़ी अच्छा स्कर्ट हम बना सकते हैं, लेकिन आपको अगर ज़्यादा घेर चाहिए तो आप चार मीटर कपड़ा लीजिए। इसके बाद हमारे कपड़े को डबल फोल्ड में कर कर हम उसे ट्रेंगल शेप में फोल्ड करेंगे। हमें कपड़ा पहले डबल फोल्ड में फोल्ड करना है, उसके बाद उसे ट्रेंगल शेप में फोल्ड करने के बाद ही हमारे अंब्रेला स्कर्ट के कोई भी निशान लगेगा और उसकी कटिंग होगी। इसके बाद हम हमारी कमर के, देखिए हमारा जो भी कमर का हिस्सा हो, हमारे यहाँ कमर चौंतीस इंच है तो हम इसका चौथा भाग, हमारे कमर का चौथे भाग पर निशान लगाएंगे। हमें कमर का चौथा हिस्सा कर लेना है, उसे फोर, फोर, फोल्ड करने के बाद हमें कमर का चौथा हिस्सा करने के बाद उस पर निशान लगाना है। जैसे इस तरह से हमारा ट्रायंगल शेप में कपड़ा है तो हम जो फोल्ड, फोल्ड की जगह रहेगी, जो बंद भाग रहेगा उसी तरफ हम कमर का निशान लगाएंगे। एक तरफ हमारी खुली भाग रहेगी और एक तरफ बंद भाग रहेगी, तो हमें बंद भाग की तरफ कमर का निशान लगाना। इसके बाद हमें जो भी हमारी स्कर्ट की लंबाई हो, इंच टेप को कमर पर, कमर के निशान पर रखकर हमें स्कर्ट की गोलाई में निशान लगाना है। देखिए यहाँ हमने सब कमर का निशान लगा लिया। कमर का निशान लगाने के बाद हम इस तरह से कमर के निशान को पर हमारी इंच टेप रखकर इस तरह से गोलाई में निशान लगाते जाएंगे। अब मैं आपको ड्राफ्टिंग पर बताती हूँ कि आपको किस तरह से निशान लगाना है। देखिए सबसे पहले हमारे पास इस तरह से कपड़ा है तो हम इसे डबल फोल्ड कर लेंगे। हमारा जो भी चार मीटर या तीन मीटर फैब्रिक, जितने भी फैब्रिक में आप बना रहे हैं उसको इस तरह से डबल फोल्ड में कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद हम उसे इस इसे भाग से पकड़कर ऐसे ट्रायंगल शेप में मोड़ देंगे। देखिए आप अगर इसको ट्रायंगल शेप में मोड़ेंगे तो कुछ इस तरह से आपके पास कपड़ा रहेगा। अब हमारा जो ट्रायंगल शेप कपड़ा है उसमें हम निशान लगाएंगे अंब्रेला लहंगे के लिए। तो हमारी जो भी कमर है, हमारी कमर बंद भाग की तरफ हम निशान लगाएं। देखिए ये वाली भाग जो हमारी बंद भाग है और ये वाली भाग हमारी खुली भाग है। तो अंब्रेला स्कर्ट के लिए बस आपको दो ही नाप की आवश्यकता होगी। एक आपको आपकी कमर का नाप चाहिएगा और दूसरा नाप आपको आपके अंब्रेला स्कर्ट की लंबाई। तो ये हमारा बंद भाग है और ये वाली हमारी खुली साइड है, ये हमारी ओपन साइड है और ये हमारी फोल्ड साइड है। तो देखिए फोल्ड साइड की तरफ से यहाँ कमर पर से ट्रेंगल शेप के ऊपर कोने पर से आप जब भी ट्रेंगल शेप बनाएंगे तो ऊपर एक कोना निकलेगा, वहाँ पर आपको कमर का निशान लगाना है। मैं आपको क्लोथ पर भी रखकर बताऊंगी कि किस तरह से आपको निशान लगाना है। देखिए बंद भाग की तरफ से हमारी जो भी कमर है, कमर का चौथा भाग, कमर हमारी जो भी कमर है उसका चौथा भाग कर कर हम यहाँ पर निशान लगाए। जैसे हमारी यहाँ पर चौंतीस इंच की कमर है तो चौंतीस इंच की का चौथा भाग हमारा आ जाता है साढ़े आठ इंच। तो हम यहाँ पर इस तरह से इस तरह से इंच टेप को रखकर साढ़े आठ इंच का निशान लगा देंगे। देखिए इस तरह से हम साढ़े आठ इंच का निशान लगा देंगे। हमारी कमर का जो भी आपकी कमर का मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग कर कर आप यहाँ पर इस तरह से निशान लगा दें। इसके बाद हम कमर, हमारी जो कमर का निशान है, कमर के निशान पर इंच टेप को ये स्केल को इस तरह से रखकर लंबाई पर निशान लगाएंगे। आपके स्कर्ट की जो भी लंबाई होगी आप इस तरह से स्कर्ट की लंबाई लीजिए और उसके बाद ऐसे निशान लगाइए। देखिए हमने यहाँ पर ये हमारी 40 इंच लंबाई है तो हम यहाँ पर कमर पर रखेंगे, ये इस तरह से हम कमर पर स्केल रखकर और यहाँ पर 40 इंच पर निशान लगा देंगे। अब इसके बाद हमें सर्कल में निशान लगाना है तो हम हमारी जो इंच टेप है उसको इस तरह से कमर के निशान पर, जहाँ हमने ये आठ इंच का निशान लगाया है कमर पर, वहाँ रखकर उसकी लंबाई पर 40 इंच पर इस तरह से रखते हुए गोलाई में निशान लगाते जाएंगे। देखिए ये गोलाई में हमने निशान यहाँ पर क्लीन कर कर एक बार बता देती हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए अब हमें, हमने कमर का निशान लगा लिया है। अब हमें इसकी लंबाई पर निशान लगाना है। तो लंबाई पर निशान लगाने के लिए हमें इस तरह से हमारा 40 इंच लंबाई है तो देखिए इस तरह से हमने 40 इंच पर निशान लगाया। अब हम जैसे जैसे कमर या आगे बढ़ाते जाएंगे हमारे निशान को, वैसे वैसे स्केल को इस तरह से उठाकर हम रखते जाएंगे। गोलाई में हमें निशान लगाना है। देखिए यहाँ पर हम 40 इंच पर निशान लगाते चलें। देखिए इस तरह से हमें हमारा निशान ये देखिए अब हमें यहाँ इन निशानों को इस तरह सर्कल में ऐसे मिला देना है। ये इस तरह से हम यहाँ पर निशान मिला देंगे। ये नीचे से हम यहाँ इस तरह से गोलाई में इनको मिला देंगे। इसमें हम यहाँ पर दो ही निशान लगाएंगे। इसके बाद हम यहाँ कमर के हिस्से को जहाँ हमने निशान लगाया वहाँ और इस तरह से इसको राउंड शेप में ही हम कट कर लेंगे। इसके बाद हम हमारी कपर, कमर पट्टी निकालेंगे। हम दो या ढाई इंच चौड़ी कमर पट्टी निकालेंगे और लंबाई जितनी हमारी कमर की लंबाई है उतनी ही कमर की चौड़ाई की पट्टी हम उसमें लगा देंगे।
देखिए, इसके बाद मैं आपको कपड़े पर निशान लगा के बताती हूँ कि किस तरह से आपको कपड़ा रखना है और किस तरह से निशान लगाना है। देखिए, ये हमारा टू फोल्ड कपड़ा है। हमने इस तरह से कपड़े को दो भाग में फोल्ड कर लिया। उसके बाद हमें कपड़े को इस तरह से ट्रेंगल शेप में फोल्ड कर लेना है। देखिए, हम यहाँ पर ऐसे ट्रेंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे। हमने यहाँ कपड़े को ऐसे ट्रेंगल शेप में फोल्ड कर लिया। अब हमारे पास चार भाग में इस तरह से कपड़ा है। ये हमारा खुला भाग है और ये वाली साइड हमारी बंद भाग है। से आपको देखिए, यहाँ पर इस तरह से आपको ट्रेंगल शेप में यहाँ ऊपर कोना मिलेगा। तो आप यहाँ पर हम कमर का निशान लगाएंगे। इसके बाद ये वाली साइड है, इसमें लेंथ का निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए जो भी आपकी कमर हो उसका चौथा भाग का निशान आप इस तरह से लगा देंगे। देखिए, यहाँ आपकी जो भी कमर का भाग हो, यहाँ मैंने फाइव इंच पे लगाया है। मैं बस आपको समझाने के लिए लगा रही हूँ कि आपको किस तरह से निशान लगाना है। देखिए, यहाँ पर आपकी जो भी कमर का भाग हो उससे चौथा भाग कर कर आप निशान लगा। आपकी कमर बत्तीस इंच है तो आप यहाँ आठ इंच पर निशान लगाएंगे, तीस इंच है तो साढ़े सात इंच पर, या छत्तीस इंच है तो नौ पर। हमें उसका चौथा भाग निकालना है। हमें चार से डिवाइड कर देना है। जो भी आपकी कमर आएगी उससे चार से भाग दे दीजिए। इसके बाद इसके बाद हमें यहाँ पर लंबाई पर निशान लगाना है। तो हमारे स्कर्ट की जो भी लंबाई हो, आप आपके मेज़रमेंट के अनुसार जो भी लंबाई आपको लेना चाहते हैं, इस तरह से कमर पर हम इंच टेप रखकर उस लंबाई पर निशान लगा देंगे और धीरे-धीरे खसकाते हुए गोलाई में हम अपनी कमर की लंबाई पर इस तरह से निशान लगाते जाएंगे। आपको इंच टेप कमर के निशान पर ही रखनी है और इस तरह से गोलाई पर निशान लगाते रहना है। देखिए, इस तरह से निशान आप कमर पर लगा देंगे और फिर हम इसे गोलाई से मिला देंगे। इस तरह से आपको इसकी कटिंग कर लेनी है। इसके बाद हम यहाँ से इसकी कटिंग कर लेंगे कमर की, और गोलाई में ही जैसे हमने निशान लगाया वैसे ही हम नीचे से बॉटम की भी कटिंग कर लेंगे। इस तरह से हमने यहाँ पर ड्राफ्टिंग और थ्योरी कंप्लीट कर ली है। मैंने कपड़े पर भी आपको निशान लगाकर बताया है कि किस तरह से आपको कपड़े पर निशान लगाना है। को अंब्रेला स्कर्ट का फुल कटिंग और स्टिचिंग वीडियो देखना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.